टेबल आफ लेपलास ट्रांसफोर्म मतलब ए लेपलास ट्रांसफोर्म के स्टैनर फंक्षन से है चलो देखेंगे इधर देखें लेपलास आथा है 1 बाइस बहुत सिम्फल है ठीके न सेकेंड आथा है लेपलास आफ e रेस्टु 80 यह हो गया 1 बाइस माइस ए फर्ड बान का लेपलास of e rest to minus 80 यह हो जाएगा 1 बाइस प्लस है इन दोनों को देखें लेपलास Of e rest to 80 ब्लस ए है मगर रेज हैंश फोर्ट में 1 बाइस प्लस प्लस है आ जाएगा तोड़ा साइन चेंश करना है ओके पलस हा तो मैनस रखना है मैनस तो प्लस रखना है इधर fourth one आता है laplace of cos at यह हो गया s by s square plus a square fifth one laplace of sin at यह हो गया a by s square plus a square बाद में इन दोनों 6 and 7 hyperbolic function आता है cos h at and sin h at okay laplace of cos h at is equal to s by s square minus a square इन दोनों को देखे fourth and six okay इधर denominator देखे इधर plus आता है इधर minus आता है सिर्फ sin challenge कर रहा है hyperbolic आया तो plus के जगह में minus रखना है हमको right answer मिल जाएगा and seven देखे laplace of sin h at is equal to a by s square minus a square fifth and seven देखे fifth का है laplace of sin at only a by s square plus a square है इह hyperbolic function है अगर hyperbolic function है तो plus के जगह में minus रखना है ठीक है बाद में इन दोनों देखे laplace of t raised to n is equal to n factorial by s s to n plus 1 यह laplace of t raised to n equal to gamma of n plus 1 by s s to n plus 1 इन दोनों को कब यूज़ करना है इस पाड को t raised to n अगर positive integer रहा तो हम इसको यूज़ करेंगे n factorial by s s to n plus 1 अगर n positive real number रहा तो तब यह formula आज़ेगा gamma of n plus 1 by s s to n plus 1 आज़ेगा चला इसको कुछ example solve करेंगे बहुत ही simple का exam है इदर दे कि first one laplace of 4 लेंगे हम यह 4 तो कॉंसंट है बहार लेंगे हम laplace of 1 रहे जाएगा laplace of 1 रहे जाएगा 1 by s है यह हो गया 4 by s आज़ेगा laplace of e raise to 2 t है मतलब इस formula को हम अपलाई करेंगे a के जगह में 2 है 1 by s minus 2 आज़ेगा ठीके third one है laplace of e raise to minus t है मतलब यह third formula हो जाएगा तर दे कि a के जगह में minus a के जगह में minus 1 है minus become plus a होता है 1 upon s plus 1 आज़ेगा बहुत ही simple है ओके fourth one देखेंगे laplace of 3 into e raise to 4 t है simple example है starting में ओके 3 constant हो गया laplace of e raise to 4 a t मतलब इसको हम उज़ेगे 1 upon s minus a a मतलब 4 है 3 by s minus 4 आज़ेगा बहुत ही simple है ठीके now laplace of 2 cos h 2 t है hyperbolic function है यह 2 constant है हम पहले लेकेंगे 2 only laplace of cos h 2 a t हम इसको formula उज़ेगे s by s square minus a square ok a के जगह में इदर 2 है मतलब 2s by s square minus 2 square यह हो गया 4 ok next example laplace of 3 sin hyperbolic function है sin h 2 t है यह 3 तो constant है only laplace of sin h 2 t मतलब इसको हम उज़ेगे a by s square minus a square इदर a है 2 है 2 into मतलब 3 into 2 divide by यह हो गया s square minus a square a 4 a इदर 4 आज़ेगा ok next example a हो गया 8 7 laplace of cos t है ok laplace of cos t मतलब हम इसको formula उज़ेगे इस formula का उज़ेगे हम s by s square plus a square इदर a है 1 आज़ेगा यह होगा है s by s square plus 1 square is 1 बहुत ही सिंपल है ok next 8th one laplace of 3 cos 480 लेंगे हम ठीके यह तो 3 तो 3 concentrate बार हैं लिखेंगे पहला बार में laplace of cos 4t मतलब s by s square plus a square इदर 3 s by a square plus a square a square मतलब 16 आज़ेगा ठीके नॉ、 लेब प्लास आफ टी देस्ट तू, 5 है, T तू, त राज तू, N लिजे पॉजितिव इंटीजर है, मतलब पॉजितिव इंटीजर है तो इसको हम फम्मुला यूज्ज करेंगे, ठीके, इधार देखे हैं, N…. इन सृ, नॉजिता मतलब 5 सैंटिवे का स्टू 5 प्लस 1 मतलब 5 फेक्टरल आ जाएगा 120 आ जाएगा 120 बाइ स्टू 6 आ जाएगा बहुत ही सिंपल है बाद में लेप्लास आफ 4 इंटू टी क्यों है ओके सेमी फॉर्मुला है लेप्लास आफ टी रस्टू या जाएगा बहुत ही सिंपल है नेक्स्ट बहुत ही इंट्रेस्टिंग है एक्जाम्पल लेप्लास आफ रूट टी है हम इसको कैसे सॉल करना है यह तो बहुत ही सिंपल है लेप्लास आफ रूट टी यह होता है टी रस्टू 1 बाइट टू एन इजे पोजिट्व रियल नंबार मतलब इस फंक्शन को हम यूज़ करेंगे ओके गामा आफ यन प्लस वन यह हो गया गामा आफ यन प्लस वन मतलब 1 बाइट 2 प्लस 1 यह होता है गामा 3 बाइट 2 यह डिवाइट बाइट 2 यह डिवाइट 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 2 यह डिव मतला 4 हो गया find the laplace transform of the function इधर function दिया गया है 3 into root t plus 4 by root t है okay हम इसको solution लेंगे f of t करके लेंगे f of t is equal to 3 into root t plus 4 by root t है ठीक है बहुत ही simple है हम इसको simplify करेंगे थोड़ा आसान step लेंगे 3 into root t को हम t raise to 1 by 2 लेंगे बहुत ही simple है plus 4 into 1 by root t मतलब 1 by t raise to 1 by 2 इसको उपर लेया तो t raise to minus 1 by 2 आजाएगा ओके f of t इसको तो यह आगे जाएगा बाद में हम laplace apply करेंगे laplace of f of t हो गया and 3 is a constant now laplace of t raise to 1 by 2 plus 4 is also constant laplace of t raise to minus 1 by 2 ओके आपको पताए होगा now laplace of t raise to n इस तरह formula आजाएगा हम इसको यूज करेंगे gamma of n plus 1 divided by s raise to n plus 1 इसको हम उसको यूज करेंगे ठीके now यह हो गया 3 into laplace of t raise to n gamma of 1 by 2 plus 1 इसको यह गामा 3 by 2 divided by s raise to 3 by 2 आजाएगा बहुत सिंपल है ठीके plus 4 into laplace of t raise to n इसे माइनस है मतलब minus 1 by 2 plus 1 इसको यह होता है gamma of 1 by 2 divided by s raise to 1 by 2 आजाएगा सिंपल बाद में इस स्टेप को देखे जेनरली हम इसको शॉल करने के लिए क्या आज़ते gamma n करके लेंगे gamma n is equal to n minus 1 into gamma n minus 1 हो जाएगा इस इकल तो 3 into n minus 1 मतलब 1 by 2 minus 1 इसको यह हो जाएगा into 1 by 2 आजाएगा 1 by 2 and gamma n minus 1 मतलब 3 by 2 minus 1 इसको यह gamma 1 by 2 आजाएगा तो यह बाद बाद इसको यह स्टो 3 by 2 okay plus 4 into a यह तो सेमे रखेंगे next step को सॉल करेंगे इसको now our step is gamma 1 by 2 यह gamma 1 by 2 यह हो गया root pi करके हम मेंचे करेंगे okay root pi gamma 1 by 2 is equal root pi and लिए प्ला साफ f of t is equal to यह हो गया 3 into gamma 1 by 2 is root pi यह 2 नीचे आजाएगा मतलब यह हो गया 2 into ss2 3 by 2 plus 4 into gamma 1 by 2 is root pi and ss2 1 by 2 this is required laplace of f of t find the laplace transform of the function यह देगा है t raise 2 minus 5 by 2 plus t raise 2 plus 5 by 2 है इसको हम सॉल करेंगे यह तो बहुत ही सिंपल है इसको हम f of t करके लेंगे f of t is equal to t raise to minus 5 by 2 है प्लस 3 raise to plus 5 by 2 है वह प्लस है और मैनस है ठीक है ना बात में laplace यह उसको करेंगे laplace of f of t is equal to laplace of t raise to minus 5 by 2 plus laplace of t raise to plus 5 by 2 है है ओके हम सिंपल का फॉर्मुला यह उसको करेंगे तो laplace of t raise to n एक फॉर्मुला है इसको हम इसको करेंगे गामा of n plus 1 divided by s raise to n plus 1 है ठीक है यह हो गया laplace of t raise to minus 5 by 2 है यह होता है n plus 1 मतलब minus 5 by 2 plus 1 यह आजाएगा गामा of minus 3 by 2 divided by s raise to minus 3 by 2 आजाएगा प्लस इसको सेकंड टाम को सेमी फॉर्मुला इसको करेंगे n is equal to plus 5 by 2 5 by 2 plus 1 यह आजाएगा गामा of 7 by 2 divided by s raise to 7 by 2 आजाएगा ठीक है next next में इदर देके minus 3 by 2 तब क्या करना है हम इसको फॉर्मुला इसको करेंगे ओके अब इदर देके गामा of n plus 1 is equal to यह होता है n into गामा n आजाएगा अब देरफोर गामा n is equal to हम इसकोलेंगे सर्प गामा of n plus 1 divided by n आजाएगा ठीक है इदर देके फॉर्स टर्म को हम सिर्फ फॉर्स टर्म लेंगे गामा of minus 3 by 2 इसकोल तो यह होगा गामा n यह n होगया यह इसकोल गामा n plus 1 मतलब गामा of minus 3 by 2 plus 1 यह होगा minus 1 by 2 divided by n है n मतलब minus 1 by 2 आजाएगा बहुत ही सिंपल है इसकोल तो यह इसकोल यह इसकोल यह जाएगा गामा यह होगा n है minus 3 by 2 आजाएगा यह होगा minus 2 by 3 into गामा minus half फिर यह इसको ही यह उसकारेंगे once again गामा of n plus 1 n मतलब यह है minus 1 by 2 so n plus 1 so minus 1 by 2 plus 1 gamma plus 1 by 2 आजाएगा divided by n okay so n होगा minus 1 by 2 ठीके हम इसकोल यह इसकोल यह gamma n is equal to gamma n plus 1 divided by n a n होगा so divided by n होगा minus minus 1 आजाएगा a 4 by 3 4 and gamma 1 by 2 root pi आजाएगा divided by 3 है बहुत इसकोल यह इसकोल यह इसकोल यह हम so gamma of 7 by 2 okay so one more formula gamma n is equal to so n minus 1 gamma n minus 1 आजाएगा okay so this is a gamma n this is when is a positive integer we can use this formula okay when is a negative you can use this one clear so it positive है n is equal to positive है इसको हम second one को यूज करेंगे इस पाट को लिंगे हम यह positive है n is a positive okay now gamma 7 by 2 is equal to n minus 1 मतला 5 by 2 into gamma 5 by 2 हो गया ठीक है 5 by 2 ऐसे रहेंगे again gamma n हो गया so n minus 1 into gamma n minus 1 5 by 2 minus 1 यह हो जागा 3 by 2 gamma 3 by 2 I say continue होगा 5 by 2 into 3 by 2 again gamma 3 by 2 मतलब n minus 1 मतलब यह हो गया 1 by 2 into gamma 1 by 2 ठीक है so यह अदा है 15 8 15 यह हो गया root pi gamma 1 by 2 is a root pi divided by यह हो गया 8 okay इस value को इस value को इन दोनो value को equation number हम इसको 1 करेंगे substitute करेंगे okay substitute in equation number 1 मतलब गामा लैपलास sorry लैपलास F of T is equal to first term okay first term क्या है gamma minus 3 by 2 is equal to 4 pi root pi by 3 है so 4 into root pi by 3 into यह हैगा s rest 2 minus 3 by 2 ठीक है बहुत ही simple है plus gamma 7 by 2 gamma 7 by 2 का है 15 root pi divided by 8 है into s rest 2 7 by 2 this is required solution अगर आपको इस वीडियो पसंद रहे तो subscribe कीजिए like कीजिए comment में दिजिए subscribe कीजिए तो नए वीडियो का notification आपको मिलेगा अगर आपको दूसरी वीडियो चाहे तो मेरे YouTube के playlist में जाहे otherwise इस वीडियो के description में कुछ links है और i button में कुछ links है so thanks for watching